हेलो दोस्तों मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक, सेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दवाना न भूलें ठीक है चलिए आज मैं आपको लेकर चलता हूँ सम्मिधान सभा की और जिसके महत्रपूर प्रस्न जो रेलेवे में या किसी भी इस्टेट एक्जाम में आने वाले हैं, आते हैं बहुत इंपोटेंट हैं और ये प्रस्न चरूर पूछे आते हैं तो बिना देर किये हुए मैं आपको प्रस्नों की और लेकर चलता हूँ तो आज का टोपिक है भारती सम्मिधान सभा तथा सम्मिधान निर्माड इससे सम्मंदित महत्रपूर प्रस्न आज मैं आपको कराऊंगा तो क्रप्य सभी एंड तक वीडियो में बने रहें पहला प्रस्न है सम्मिधान निर्माड की सर्वपर्थम मांग बाल गंगरतर तिलक द्वारा 1895 में स्वराज विदेयक द्वारा की गई नेक्स्ट है 1916 में होम रूल लीग अंदुलन चलाया गया जिसमें घरेली सासन संचालन की मांग अंगरेजों से की गई ठीक है यह जो प्रस्न है वन लाइनर है दिहां से सुनते रहें बहुत इंपुटेंट है नेक्स्ट है 1992 में गांदी जी ने सम्मिधान सवा और सम्मिधान निर्माड की मांग प्रवलतम तरीके से की और कहा कि जब भी भारत को साधी हिंता मिलेगी भारती सम्मिधान का निर्माड भारती लोगों की इच्छाओं के अनकूल किया जाएगा नेक्स्ट है अगस्त 1926 में नहरु रुपोर्ट बनाई गई जिसकी अद्धिक्षदा पंडित मूतिलाल नहरु ने की इसका निर्माड बंबई में किया गया नेक्स्ट है इसकी अंतरगत बिटिस भारत का पहला लिखित सम्मिधान बनाया गया जिसमें मौलिक अदिकारों अल्प संख्यकों के अदिकारों तथा अकिल भारती संग एवम डोमिनियम इस्टेट की प्रावदान रखे गई नेक्स्ट है इसका सबसे प्रवलतम विरोध मुस्लिब लीग और रियास्तों की राजाओं द्वारा किया गया था ठीक है नेक्स्ट 1939 में जवाहर लाल नहरू की अदिक्षता में कॉंग्रेस का लाहोर सम्मिलन हुआ जिसमें पूर सुराज की मांग की गई नेक्स्ट है 1936 में कॉंग्रेस का फेजल पूर सम्मिलन आयवज़ित किया गया जिसमें कांग्रिस के मंज से पहली बार चिनी हुई सम्मिधान सवादवारा सम्मिधान निर्माड की मांग की गी ठीक है Next मार्श 1942 में दूसरे बिस युद्ध से उपजी परिस्तियों के उपरांत किर्प समिसन भारत भी जा गया जो एक सदसिकात था इसने युद्ध के बाद भारत में उत्तरदाई सासन की मांग को मानने का वेचन दिया लेकिन यहां भी डोमिनियम स्टेट अवधारणा रखी गई Next है जिसे कॉंग्रिस लीग और गांदी जी ने ना मंजूर कर दिया तथा गांदी जी ने इस मिसन को पोस्ट डेटिड चेक की संग्या दी Next अर्थात अंग्रेज एक ऐसा दिवालिया बैंक है जो भाइस से में कभी भी फेल हो सकता है ये बात उन्होंने कही थी Next है भारत में सासन की अव्यवस्था को देखते हुए ततकालिन वाइसराई लाड़ वेबिल ने जून 1945 में सिमला में सर्वदलिय बैठक बलाई जो किसी भी तारकिक नतीजे पर नहीं पहुची इस सम्मिलन को सिमला सम्मिलन या बेवल योजना की नाम से जाना जाता है ठीक है तो इसकी डेट याद रखना है, इसकी डेट पूँचता है कि सिमला सम्मिलन या बेवेल योजना कब हुई थी तो इसकी डेट है 1945 नेक्स्ट है मार्च 1946 में केविनिट मिसन भारत भेजा गया ये बहुत इंपोडेंट कुश्चन है इस कुश्चन को मार्क लगा, इस्टार लगा कर रहो ये कुश्चन आना है पेपर में जिसकी अदिक्षता सर पैंथिक लोरेंस नहीं की तथा दो अन्य सदस सर स्टेफर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर थे ठीक है केमिनेटिंसन वाहरत कवाया उन्य सो चालीस मार्च में इस आयोग द्वारत ततकालीन समय में साहसन का सही निर्धरण करने का प्रियाज किया गया इसकी सिफारिसों के आधार पर संबिदान सवा की रजना की गई जो निमन परकार है ठीक है संबिदान सवा में कुल सदस्य यह कुद गलत है यहाँ है कुल ठीक है संबिदान सवा में कुल सदस्य शंक्या 389 निर्धरण की गई तो कितने सदस्य इसमें किवल सदस्य पूछता है संबिदान सवा में कितने सदस्य निर्धरण की गई का उन्सरों जागा 350 ब्रिटिश भारत से 222 सदस्य थे अभ lush थे आजी केisu suggest seemed अमें कॉन कों अन्सर थे ब्रिटिश भारत से 270 सदस्य लाज़िए से पर एक सदस्य को चुना जाए गा तीक दस लाग की जंज़़ कि एक सदस्य को चुना जाएगा ये उसमें सर्द रखी गई सदस्यों को तीन भागों में बाटा गया नमर एक सामान दो मुस्लिम तीन सिख पंजाब के थे प्रत्थक पाकिस्तान की मांग को नामंजूर कर दिया गया था इसी आयों की सिफार्षों के आधार पर जुलाई 1946 में चुनाव संपन कराए गई जिसमें कॉंग्रेस ने 208 सीटें तथा मुस्लिम लीग तेहतर तथा अन्य 15 सीटें जीते हैं नेक्स्ट चार चीफ कमिशनरी छेत्रों में दिल्ली, कुर्ग, करनाटक, अजमेर, मेरवाड़ा और बिटिस पलुचिस्तान जो पाक में है पाकिस्तान में इसी के आधार पर अंतरीम सरकार का गठन 1946 में किया गया जिसमें 2 सितंबर 1946 से कार करना प्रारंब किया जिसमें मुस्लिम लीग ने भाग नहीं किया था इस सरकार का अध्यक्ष ततकालीन वाइसराय लाड़ बेविल तता उपाध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे इस सरकार ने सदसे संक्या नहरू सहित 14 रखी गई 26 अक्टूर 1946 को इस सरकार का पुनर गठन किया गया लीग ने पांच प्रतनदी इसमें सामिल किये गई मार्च 1947 में माउंट बेटन भारत की वाइसराय बने इन्होंने तीन जून 1947 को एक योजना परस्तित की जिसे बिवाजन माउंट बेटन जून योजना की नाम से जाना जाता है इसे 18 जुलाई 1947 को ब्रिटेन के राजा ने पास कर दिया इस योजना की किरियान वेन 15 अगस्त 1947 के भारत के सोतंता अधनियम में हुई इसके निम्न प्रावधान थे ठीक है इसके प्रावधान ध्यान में रखेंगे प्रावधान है भारत को दो डोमेनियम इस्टेटों में बाटा गया नमर एक भारत और नमर दो पाकिस्तान नेक्स्ट भारत से ब्रिटिस समराट की सभी अधिकार हटा लिये गए प्रदेश तता असम का सिलहर जिला पाकिस्तान को दे दिया गया भारत का सासन जव तक समिधान का निर्माड पूरुडतान नहो 1935 के भारत सासना दिनियम से चलाया चलाना तय किया गया ठीक है कब तक जब तक भारत का सम्मिदान का निरमाड पूरते नहो तब तक के लिए सम्मिदान सबाकूर संप्रभू शंप्रभूता की इस्तिप्राप्त हो गई नेक्स्ट है भारत का वाइसराय माउंट बेटन बना रहा लेकिन पाकिस्तान में गवर्णजन जनरल या वाइसराय मुहम्मद अली जिन्ना बने ये बहुत बटेंट कुस्चन है इसे ध्यान रखना नेक्स्ट है बिभाजन के बाद सम्मिदान सभा का पनरगठन किया गया नव दिसमबर उनिस्त没有 learning सभा की पहली बेठक हुई जिसमें अस्थाय द्यक्ष सच दनल सिन्ना को बनाया गया था ये बहुत बहुत बेरी-बेरी most important कुस्चन है कि नौ दिसमबर उनिस्त पहली बेठक हुई थी और इसके अद्यक्ष किसे बनाया गया सच्चितनन्द सिन्ना को नेक्स्ट है दूसरी बैठक 11 दिसंबर 1946 को भी जिसमें इस था यद्यक्ष डॉक्टर राजेंदर परसाद को बनेया गया इसी बैठक में अबाद्यक्ष H.C. मुखरची थे था सम्मिधानिक सलाकार B.N. राव थे तीक है 13 दिसंबर 1946 को बलाई गई जिसमें नहरू जी द्वारा उद्देश परस्ताव पेस किया गया जिससे सम्मिधान सवा ने 22 जनवरे 1947 को अपना लिया इन्हीं उद्देश परस्तावों के आधार पर भारती सम्मिधान की परस्तावना निरमित की गई सम्मिधान सवा द्वारा सम्मिधान निरमाड हेतू कुछ सम्मितियों का गठन की आगया जो निमने परकार थी नमबर बन सम्मिधान सम्मिती है संग सक्त सम्मिती नमबर दो सम्मिधान सम्मिती नमबर ती राज्यों के लिए सम्मिती तो संग सक्ति सम्ति के द्यक्ष जवालल नहरू संविधान सम्ति के जवालल नहरू राज्यों के लिए सम्ति जवालल नहरू ठीक है नेक्स्ट सम्तियां है साज्यों तथा रियास्तों से प्रामर्स सम्ति इसके सरदार पटेल मौले का दिकार है वो अलप संक्यक सम्ती के सरदार पटेल प्रांती संबिदान सम्ती के सरदार पटेल मौले का दिकार हो पर उप सम्ती जेवी करपलानी नेक्स्ट है जंडा सम्ती के अध्यक्च जेवी करपलानी नेश्ट है प्रक्रिया नियम सम्थी संचालन राजेंदर परशाद नेश्ट है सर्वोच नेलाईजी संबंदित सम्थी SH वर्धाचेरियन नेश्ट है प्रारूप सम्मिदान का परिक्षड करने वाली सम्थी इसके हैं अल्लादी कृष्णा स्वामी ऐयर नेश्ट है प्रारूप सम्ती ट्राफ्टिंग मसओदा सम्ती डॉक्टर भीमराव मेडगर नेश्ट है सम्मिदान समिक्षा आयोग एमन बेक्टोचलिया प्रारूप सम्ती के साथ सदस्य निम्न थे देखे ये वाले उपर वाले जो सदस से हैं ये सभी बहुत important हैं प्रिस्णों में मतलब ज़्यादातार प्रिस्णों पूचे जाती है एकजाओं में बहुत पूचे जाती है और ये भी ठीक है next प्रारूप सम्ति के साथ सदस निम्न थी नमर एक डक्टर बीयारव मेडगर टीक है नमर दो अल्लादी करिशन सौमीय आईयर नमर तीन एन गोपाल सौमीय आयंगर नमर चार कन्या लाल मडिकलाल मंसी नमर पांच एन मादवन राव ये बी एल मितल के स्थान पर आये थे ये ठीक है नमर 6 टीटी कृष्णामाचारी यह डीपी खेतान के इस्थान पर आए थी देखिए यह दोनों जिनके इस्थान पर यह आए हैं यह दोनों ब्यक्ती एक्सफायर हो चुगे थी उनके इस्थान पर बीयल मित्तल के इस्थान पर एन माधवन राओ टीटी किश्णामाचारी आये थी डीपी खेतान के इस्थान पर एक बीमार चल लही थी और एक एक्सफायर हो चुगे थी नमर साथ है मुहमद सादुल्लाह नेक्स्ट है प्रारूप सम्ती 29 अगर 1947 को गटती की गई यह डेट प्यूज लेता है दिखान रखना इस्थ है सम्तिदान जब्यव्टा के इंद्ठ का दूसो साथ सदस्यों ने भाग लिया देखिये भाग तो 15 महल ने लिया लेकिन 8 मersonete लेती कि यह दें Next, 15 अधर्ष्ट 1947 को भारत भिवाजन उपरांत संब्धान सवा में सदस से संख्या घटकर 324 रह गई Next, अक्टूवर 1947 संब्धान सवा में सदस से संख्या घटकर 299 रह गई संब्धान सवा दवारा संब्धान की कुल तीन वाचन संपन्द किये गई नमबर एक अंतिम बाचन 17 नवंबर 1909 से 26 नवंबर 1909 तक कुल बैठकें जो हुई थी 105 बैठकें यहान रगना बहुत अपूर्डन कुश्चन आई है बारे अधिवेशन संपन हुए है भारत बिवाजन से पूर्व चार अधिवेशन संपन किये गए थे बिवाजन से पहले ही चार अधिवेशन संपन कर लिए गए थे साथ वे अधिवेशन में महात्मा गान्दी को सर्थ दानजली अरपित की गई थी मई 1949 में भारत ने राष्ट मंडल की सदस्ता गिरहेड करना सनस्चित किया भारती संपनान संपनी और समायोजन के आधार पर बनाया गया है भारती जो संपनान है वो किस के आधार पर है सहमती मतलब सभी की सहमती है और समायोजन भी है सबका नेक्स्ट है भारती संपनान सबाने दो प्रकार से कारे किया नम्मर एक, जब संभिधान निर्माड का कार किया जाता तो इसकी अध्यक्षता राजन परशाद करते हैं तथा जब संभिधान सभा विधायका के रूप में कार करती है तो अध्यक्षता गडे सुबस्थ देव मावलंकर द्वारा की जाती है यह वही है जीवी मावलंकर ठीक है सम्मिदान सबागी अंतिम बैटक सम्मिदान निर्माड हेतु 24 नॉबंबर 1994 को आयुजित की गई इस दिन 284 लोगों ने सम्मिदान पर हस्तक्चर की यह बहुत बहुत इंपोडेंट कुस्चन कितने लोगों ने सम्मिदान यह बहुत बहुत रहा है तो ठीक है दोस्तों यहीं तक मैं इस वीडियो में कुस्चन करा रहा हूं अगर और भी कुस्चन चाहिए आगे के बहुत important और भी question बचे हुई है तो please comment करके बताएं मैं एक और वीडियो सामको बना दूँगा ठीक है लेकिन वीडियो को like, share और subscribe जरूर करें इससे आगे के question बहुत सारे हैं अनुचित कितनी थे अनसूचियां कितनी थे बहुत सारे हैं ठीक है बहुत important question और रहे भी गई है जो आने वाले exam आती है तो कृपिया comment करके बताएं मैं आपको वीडियो provide करा दूँगा और comment करके बताएं कि ये वीडियो आपको कैसी लगी ठीक है बाई बाई